औरंगज़ेब के शासन में Mughal empire was very huge and powerful. They used to follow the rule of either my way or highway. फिर भी वह पूरे भारत को capture करने में असमर्थ रहे, क्योंकि North east भारत ने एक ऐसा एम्पायर था जिसने Mughals को करीब सत्रह बार हराया था। उनका नाम था दी Ahoms, जिनके बारे में आज भी 90 प्रतिशत जनता नहीं जानती। आज भी हमारे history की किताबों से the battle of Saraighat का जिक्र कहीं दबा रह गया है। तो आइए समझते हैं क्या Ahoms हमारी history के लिए इम्पोर्टेंट थे या नहीं। स्वागत है दोस्तों, आज की वीडियो हम डेडिकेट करना चाहते हैं ahom dynasty को, जिन्होंने करीब करीब North east India पर 600 सालों तक राज किया है। इनके राज करने का तरीका उस समय के राजाओं से काफ़ी अलग था। They didn't actually believed in the nepotism system. उनके राज में हर राजा के चुनाव करने के लिए पांच मंत्रियों का एक ग्रुप बैठा करता था and those ministers had the power to keep a regular check on the king whether he is doing his work properly or not. और इन पांच मंत्रियों के पास ये पावर भी हुआ करती थी कि वह उस राजा को हटा सकते हैं if he is not working properly. And obviously ahom dynasty की बात हो रही हो तो हम द बैटल ऑफ सरायघाट को कैसे भूल सकते हैं। जब Mughals अपने पीक पर थे तब उन्हें अभी के बांग्लादेश तक के एरिया capture कर लिया था और अब उनकी नज़र पड़ी है आसाम पर, क्योंकि उस समय North east रीजन की सारी सप्लाईज आसाम से ही होकर गुजरा करती थी और ब्रह्मपुत्र की फर्टाइल लैंड जो आज भी भारत में बहुत प्रसिद्ध है, Mughals उसको capture करना चाहते थे। पर वो इस बात से बिल्कुल ही अनजान थे कि उन्हें सामना करना पड़ेगा Lachit Borphukan, who is considered as one of the greatest general of India, जिसे हमारे जैसे आम लोग ने भुला दिया है। एनडीए आज भी उनकी याद में अपने बेस्ट कैडेट को Lachit Borphukan के नाम से मेडल मिलता है। और सोच के देखिए आखिर इन्हें क्यों माना जाता है the greatest general. चलिए हम बताते हैं। 1615 to 1682 they fought against Mughals. In the year 1667 they lost a war against them. 3 lakh की संपत्ति और अपने कैपिटल गुवाहाटी Ahom को हाथ धोना पड़ा। But was not the end of story. यहीं से शुरुआत होती है द बैटल ऑफ सरायघाट की। Lachit Borphukan ने Mughal से गुवाहाटी वापस ली और इंजॉय करने या सेलिब्रेट करने के बजाय वो इंस्टेंटली दूसरे वार की प्रिपरेशन में लग गए। उन्हें पता था Mughal शांत नहीं बैठेंगे, वो वापस हमला ज़रूर करेंगे। और Lachit Borphukan को ये पता था कि इस बार मुगलों को हराना आसान नहीं होगा और ऐसा ही हुआ। Mughals वापस आए। तीस हज़ार इन्फेंट्री, पंद्रह हज़ार आर्चर, अठारह हज़ार टर्किश कैवलरी, पाँच हज़ार गनर्स और एक हज़ार कैनन के साथ। बट वहीं Lachit Borphukan ने अपने ही एम्पायर के ज्योग्राफी को इस्तेमाल करके Mughals को रिवर के रास्ते आने पर मजबूर किया, क्योंकि Lachit Borphukan को पता था कि Mughals की नेवल आर्मी कमज़ोर थी।
और फिर वही हुआ जैसे Lachit Borphukan चाहते थे, मुगल को वहाँ से हार का स्वाद ही चखना पड़ा। और इसी वार के दौरान Lachit Borphukan बीमार पड़े। उनकी सेना का हाल ये हो गया था कि उन्हें रिट्रीट भी करना पड़ सकता था। तभी the greatest general Lachit Borphukan ने ये गोल्डन वर्ड्स बोले, if you want to flee flee, the king has given me a task here and I will do it well. Ahoms were outsiders, but they accepted our culture. They never forced anyone to obey their culture practices. Instead of that, Ahom added a flavor in their culture. सोचने की बात तो ये है कि why can't we introduce them in our textbooks? Why don't we tell stories from the Northeast India, which has a very crucial part of our INDIAN HISTORY? क्या लगता है आपको, एक एनडीए कैडेट जिसका सपना होता है Lachit Borphukan मेडल को हासिल करना, क्या उनके बारे में जानना ज़रूरी नहीं है? और है तो कहाँ है उनका जिक्र हमारी किताबों में? सोच के देखिए।